Hi friends, welcome back to Udcra football prediction. आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है इंग्लिश प्रीमियर लीग का match between Chelsea and Everton. दोस्तों, इस मैच की बात की जाए तो ये मैच खेला जाने वाला है चेल्सी के होम ग्राउंड स्टैमफोर्ड ब्रिज पर। और दोनों टीमों की लीग स्टैंडिंग्स अगर देखी जाएँ तो आप देखेंगे कि चेल्सी है इस वक्त टेंथ पोजीशन पे, 26 मैचेस खेले हैं, 10 जीते हैं, 7 ड्रॉ हैं और 9 हारे हैं, 27 गोल मारे हैं 26 मैचेस में और 26 गोल कंसीड किए हैं। गोल स्कोरिंग रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट रिसेंटली चेल्सी ने अच्छे परफॉर्मेंसेस दिखाए हैं और वापस एक Team की तरह खेलना शुरू किया है। तो I think Chelsea इस मैच में जीतना चाहिए। फेवरेट Team चेल्सी रहने वाली है। गोल 26 कंसीड किए हैं तो चेल्सी ट्रेडिशनली डिफेंसिवली हमेशा से स्ट्रांग रहा है। तो I feel कि आज एवर्टन के लिए काफ़ी मुश्किल होने वाला है गोल स्कोर करने के लिए, because वैसे भी आज चेल्सी अपने होम ग्राउंड पे खेलेगी। वहीं एवर्टन की बात करें तो ये फिफ्टींथ पोजीशन पे हैं, सत्ताईस मैचेस खेले हैं, छः जीते हैं, सात ड्रॉ हैं और चौदह हारे हैं। सत्ताईस में केवल बीस गोल मारे हैं और अड़तीस गोल कंसीड किए हैं। तो क्लियरली डिफेंसिव रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, काफ़ी गोल कंसीड करता है एवर्टन। बट जब से इनके मैनेजर चेंज हुए हैं, जब से शॉन डाइक इनके मैनेजर बने हैं, तब से डिफेंसिवली थोड़ा बेटर हुए हुए हैं ये। और लास्ट के दो मैचेस आप देख सकते हैं, लास्ट मैच जीता इन्होंने अगेंस्ट ब्रेंटफर्ड वन नील अपने होम ग्राउंड पे, और उससे पहले नॉटिंघम फॉरेस्ट से टू टू ड्रॉ कराया, ठीक है। वहीं चेल्सी की अगर रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो आप देख सकते हैं लास्ट के तीनों मैचेस जीते हैं इन्होंने। लीड्स को हराया था स्टैमफोर्ड ब्रिज पे वन नील, उसके बाद बोरुसिया डॉर्टमुंड को हराया चैंपियंस लीग में two nil, and then recently Leicester City को हराया थ्री वन उनके होम ग्राउंड पे। तो चेल्सी के जो नए प्लेयर्स हैं वो अब जेलअप अच्छा कर रहे हैं, एक केमिस्ट्री दिख रही है। तो मैं चेल्सी को फेवरेट मानूंगा इस मैच में। और लाइनअप्स की बात की जाए तो आप देख सकते हैं चेल्सी कुछ इस तरीके से सेटअप हो सकती है। स्ट्राइकर रहेंगे काई हेवर्ट्स, लेफ्ट विंग पे खेलेंगे मखाइलो मुद्रिक, राइट विंग पे रहेंगे जुआओ फीलिक्स, then दो विंग बैक्स रहेंगे, लेफ्ट पे बेन चिलवेल एंड राइट पे रीस जेम्स। दो सेंट्रल मिडफील्डर्स रहेंगे एंजो फर्नांडिस एंड माटियो कोवाचिच, और तीन डिफेंडर्स की बैकलाइन रहेगी जिसमें सेंटर में रहेंगे कलिडो कोलोबेली, लेफ्ट पे मार्क कुकुरेला और राइट पे वेस्ली फोफाना, और गोलकीपर होंगे केपा अरिजाबालागा। तो एक बार हम एवर्टन की लाइनअप भी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ इनके लोन स्ट्राइकर खेलेंगे डेमारी ग्रे ग्यारह नंबर, लेफ्ट विंग पे रहेंगे ड्वाइट मैकनील, राइट विंग पे एलेक्स इवोबी। तीन सेंट्रल मिडफील्डर्स रहेंगे अमाडू ओनाना, इद्रस गुआए एंड डुकूरे, और चार डिफेंडर्स की बैकलाइन होगी जिसमें लेफ्ट बैक पे होंगे बेन गॉडफ्री, दो सेंटर बैक रहेंगे James Tarkowski, Michael Keane and right back पे होंगे सीमस कोलमन, और गोलकीपर रहेंगे इनके जॉर्डन पिकफर्ड।
तो फ्रेंड्स, जो प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं फ्रॉम चेल्सी वो हैं, देखिए काई हेवर्ट्स अनड्रॉपेबल हैं, इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिएगा, ठीक है। अच्छी गोल स्कोरिंग फॉर्म में है ये और I think ये आज स्कोर कर सकते हैं बिकॉज एवर्टन का डिफेंस उतना अच्छा नहीं है, बट हाँ ये है कि पहले से काफ़ी बेटर है, बट स्टिल काई हेवर्ट्स के पास हमेशा एक चांस रहेगा और ये फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी हैं, तो इनको नहीं ड्रॉप करेंगे हम बिल्कुल भी। देन चेल्सी के डिफेंस ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है रिसेंटली, तो मेरे हिसाब से पांचों डिफेंडर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जिसमें Ben Chilwell, Cucurella, Koulibaly, Fofana and Reece James undroppable हैं, ठीक है। तो ये छः प्लेयर तो हमारे फिक्स हो गए, क्योंकि देखिए Reece James and Ben Chilwell attack में ज्वाइन करेंगे, क्रॉसेस करेंगे, असिस्ट पोटेंशियल बहुत हाई है और इवन गोल स्कोरिंग चांस भी रहेगा, ठीक है। तो ये छः प्लेयर हम पिक करेंगे। अब बात आई सातवें प्लेयर की, तो देखिए सातवां प्लेयर अगर आपको लगता है दो गोल होंगे या तीन गोल होंगे तो आप जोआओ फीलिक्स को पिक कर सकते हैं। बट मैं आपको ये बता दूं कि इनका जो रीसेंट फॉर्म है वो उतना अच्छा नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए लास्ट के पांच मैचेस में इन्होंने कुछ भी नहीं किया है, ना कोई असिस्ट है ना कोई गोल है। प्लेयर बहुत शानदार है, नो डाउट, इसमें कोई भी शक नहीं है, बट स्टिल अपना कह सकते हैं कि मोजो ये फाइंड नहीं कर पाए हैं चेल्सी में, ठीक है। दूसरी तरफ अगर आज मुड्रिक को स्टार्ट मिलता है तो लास्ट मैच में इन्होंने एक असिस्ट प्रोवाइड किया था अगेंस्ट लेस्टर सिटी, ठीक है। आप इनको पिक कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप एंजो को पिक कर सकते हैं जो तीस पैंतीस पॉइंट तो आपको डेफिनेटली देके जाएंगे without any goal and assist, ठीक है। तो माटियो कोवाचिच ने भी रिसेंटली अच्छा परफॉर्म किया है, इनफैक्ट लास्ट मैच में उन्होंने एक गोल भी मारा है, ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन बचते हैं कैपा अरीज़ाबलागा। देखिए ये भी गोलकीपर अच्छे हैं और Chelsea shot on target concede करता है, ठीक है, और कैपा जनरली सेव्स करते हैं, तो ये भी अच्छे खासे पॉइंट आपको देखे जा सकते हैं। तो जो लास्ट प्लेयर की चॉइस है वो आपको खुद करनी है, उसमें कैपा होंगे, ठीक है, एंजो होंगे, फीलिक्स होंगे, मॉड्रिक होंगे एंड कोवाचिच होंगे, ठीक है। अब अगर मैं आपको इसमें ऑर्डर बताऊं, ऑर्डर ऑफ माय प्रेफरेंस, देखिए फर्स्ट प्रेफरेंस मेरी जो रहेगी इनमें वो रहेगी एंजो फर्नांडिस की, ठीक है। अगर मुझे एक प्लेयर पिक करना हो तो मैं एंजो को पिक करूंगा, ये मेरी फर्स्ट चॉइस होगी। सपोज़ एंजो के अलावा मेरे की पिक कौन सी होगी, तो इनके बाद मैं पिक करूंगा फीलिक्स को, ठीक है, अगर एंजो को नहीं पिक करूंगा तो। थर्ड चॉइस मेरी रहेगी कैपा की, ठीक है। फोर्थ पॉइंट चॉइस मेरी रहेगी कोवाचिच की और फिफ्थ मेरी रहेगी मुड्रिक की, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि मुड्रिक ख़राब प्लेयर हैं, ये मेरी पर्सनल चॉइस है। आपकी चॉइस मुड्रिक हो सकती है, Mudryk is a very good player, ठीक है।
और ऐसा हो भी सकता है कि आज ये परेशान करें। इनकी तरफ सीमस कोलमन रहेंगे, जो कि थोड़ा सा अब एज फैक्टर उनकी तरफ आ गया है, ठीक है। और मुड्रिक के पास अच्छा खासा पेस है तो परेशान कर सकते हैं ये सीमस कोलमन को, ठीक है। तो ये आपको देखना होगा, ठीक है। तो अभी के लिए जो प्लेयर मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ अपनी Team में वो हैं, आइए एक बार आपको दिखा देता हूँ मैं एक बार प्लेयर्स को। डिफेंस में देखिए मैं पिक करने वाला हूँ Ben Chilwell, Reece James, Cucurella, Koulibaly and Wesley Fofana, ठीक है। पांच डिफेंडर हो गए। गोलकीपर मैं पिकफोर्ड को ही पिक करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे लगता है चेल्सी बहुत अटैक करने वाला है आज के मैच में, ठीक है। Then midfield की बात की जाए तो जैसा मैंने आपको कहा मेरी फर्स्ट चॉइस एंजो फर्नांडिस रहेगा, ठीक है। स्ट्राइकर काई हेवर्ट्स को पिक करने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो ये आठ प्लेयर हमारी Team में फाइनल हो चुके हैं। अब बचते हैं तीन प्लेयर जो कि हमें एवर्टन से पिक करने हैं, ठीक है। तो एवर्टन से जो तीन प्लेयर मैं पिक करने वाला हूँ, एक बार वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो मेरी फर्स्ट चॉइस होंगे वो होंगे फ्रॉम मिडफील्ड डुकूरे, ठीक है। इनको मैं पिक करूँगा। ये टैकल इंटरसेप्शन के भी पॉइंट्स देते हैं, पासेस के भी पॉइंट्स देते हैं और ये गोल में भी ज्वाइन करते हैं, जिसमें इनका असिस्ट इवन गोल आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो मैं डुकूरो को पिक करने वाला हूँ। Then इवोबी को मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करूँगा। अगर कोई गोल थ्रेट रहेगा फ्रॉम एवर्टन, अगर कोई चांसेस क्रिएट होंगी तो उसमें एलेक्स इवोबी रह सकते हैं, ठीक है। Very important player for Everton, तो मैं इन्हें भी पिक करने वाला हूँ। Then recent performances में ड्वाइट मैकनील ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, specially under Sean Dyche. Dwight McNeil ने जब ये बर्नली में थे तब भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंसेस दिए थे, और अगेन शॉन डाइक के आने के बाद ड्वाइट मैकनील एक अलग प्लेयर दिख रहे हैं, सेट पीसेस भी लेते हैं ये, तो इम्पॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो ये चार प्लेयर मेरी Team में रहेंगे फ्रॉम एवर्टन, ठीक है। अगर आपको लगता है कि एवर्टन गोल मारेगा तो आप डुकूरे को ड्रॉप करके ग्रे को पिक कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी चॉइस होगी अगर आपको लगता है कि ये गोल मारेगा। या फिर अगर आपको एक और डिफेंसिव प्लेयर के लिए जाना है, ड्वाइट मैकनील को नहीं पिक करना है, आपको लगता है कि कोई गोल नहीं आएगा या फिर कुछ चांसेस क्रिएट नहीं होंगे, तो आप ओनाना को भी पिक कर सकते हैं, जो कि ड्वाइट मैकनील से ज़्यादा आपको डिफेंसिव पॉइंट्स देकर जा सकते हैं, ठीक है। तो आइए एक बार एवर्टन के प्लेयर्स को भी पिक कर लेते हैं अपनी Team में, ठीक है। तो मिडफील्ड में मैं पिक कर रहा हूँ इवोबी को, ड्वाइट मैकनील को एंड लास्ट पिक है मेरा डुकूरे, ठीक है। तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिख रही है, ठीक है। अब आती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात। देखिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ऐसा है कि अगर आपको लगता है कि मैच लो स्कोरिंग जाने वाला है, या फिर चेल्सी इसको वन नील से जीतेगा, या फिर मे बी ये ज़ीरो ज़ीरो ड्रॉ होगा, तो आप दो डिफेंडर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। जिसमें कि बेस्ट चॉइस रहेगी रीस जेम्स, ठीक है। एक सेकेंड, Reece James, Ben Chilwell and Marc Cucurella. इन तीनों में से किसी को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं अगर आपको लगता है ये मैच वन नील की स्कोर लाइन पे ख़त्म होगा इन फेवर ऑफ चेल्सी, ठीक है। या फिर अगर आपको लगता है ये टू नील होगा, ठीक है, और एक एक्स्ट्रा गोल स्कोरर शीट पे आ सकता है, देन उस केस में आप किसी एक डिफेंडर को ड्रॉप करके, ठीक है, वो आपकी चॉइस होगी, आप फुफाना को ड्रॉप कर सकते हैं या फिर आप कुलाबेली को ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। इन्हें ड्रॉप करके आप एक अटैकर एक्स्ट्रा ले सकते हैं जोआओ फीलिक्स या फिर मुड्रिक के फॉर्म में, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस होगी। अभी के लिए मैं यही Team रख रहा हूँ और मैं थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच के लिए जा रहा हूँ इसमें, ठीक है। तो मेरे जो कैप्टन होंगे वो रहेंगे रीस जेम्स, ठीक है, और मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे बेन चिलवेल, ठीक है। ऐसा हो सकता है लाइनअप्स आने के बाद मैं काई हेवर्ट्स को वाइस कैप्टन बनाऊं, वो मैं प्लेयर्स की पोजीशन देखने के बाद डिसाइड करूंगा, ठीक है। अभी के लिए जो मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है वो इस तरीके से हैं, Reece James captain and Ben Chilwell vice captain. तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिख रही है, ठीक है। इसको एक बार सेव कर लेते हैं। फाइनल अपडेट्स दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगी, तो अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।